गुड मॉर्निंग स्टूरेंट्स आज जसी चैप्टर नमबर थ्री जिसदा नाम है परमात्मा हर था मजूद है पेज नमबर है 15 परमात्मा हर था मजूद है इस दे शबत तो ही पता चलदा है कि जरी परमात्मा दी हो दै वो हर पास्य है इस कारके इंसान नू अपनी स्रियां दी हमेशा मदद करनी चाहिदी है इस कहाने विच दस्या गया है कि परमात्मा साध्य अंदर आसे पासे हर जगा मजूद है इसलए किसे नू चोट पहुचाना राब्बनू चोट पहुचोना है कदे किसे दा दिल ना दुखाओ ओना गल्ला दा ही परचार करो जो तुसी अमली रूप विच कर दे हूँ गुर्बचन सिंग बड़ा मेहनती किसान सी ओहो अपनी थोड़ी जही जमीन विच ही ज्यादा मेहनत करके चंगा गुजारा कर लेंदा उस दा इकको पुक्तर सी जिसनू प्यारनाल ओहो बिट्टू बलोंदा गुर्बचन सिंग सार दिन खेत्तांच कम करके शामी कार आउंदा रात रोटी पानी खान तो बाद बिट्टू अपने पापा दी मंजी ते आलेट दा अते सोन तो पहला पापा नू कोई कहानी सनोनले केंदा गुर्बचन सिंग उसनू रोज कोई ना कोई दादी मादी सिख्या दाइक कहानी सनो सिख्या दाइक तो पाव प्रेर ना देन वाली सिख्या देन वाली कहानी आज उसने बिट्टू नो कहानी सुनाई की परमातमा हर था दे मजूद है बिट्टू ने एद्दर उद्दर वेक के केहा पापा तुसी कहन दे हो की परमातमा हर था दे है पर मैंनू ता ओहो किते भी खाई नहीं देनदा। गुरुबचन सिंग ने केहा असी पर मातमानू नहीं वेख सकते पर ओहो हार था है ओहो सानू अते साधे सारे चंगे माडे कमानू वेखता है। बिट्टु ने पिता दी गल पल्ले बान लई गल पल्ले बान लई तो पाब गल नू दिमाग वीच बिठा लेना। हून इस गल दा बड़ा त्यान रखदा की उस कोलो कोई गल्त कमना हो जावे। जदो ओ बच्चा सी जदो उस दे पिता ने उनू समझाया की पर मातमा साधे सारे चंगे माडे कमानू देखदा है ता एहे गल उस बिठ्टू दे दिमाग दे बैठ गई ते ओहू जदो भी कोई कम करदा ते इस गल दा खास दे आन रखदा की मैं कोई गल्त कमना कार बैठा एक वारी बारिश बिल्कुल ना होई सारे चोटे किसानना दिया फसलां सुक गईया बिठ्टू होरां दे पिंड सिर्फ वड़े जगीरदार दी फसल ही होई सी क्योंकि उस दिया अपनिया बंबियां सन अते ओनना दी फसल नो वेल्ले सिर पानी मिलदा रहा सी पिंड विच काल वर्गी हालत हो गई सी बारिश बाव मी जगीरदार जिसकोल बहुत सारियां जमीन ना हुंदियां हन बंबियां ट्यूवेल यदे विच्च है कि जदो बारिश बिलकुल ना होई था छोटे की सान जडे गरीब की सान सन उनना दिया फसलां जेलियां सी सुक गईयां सन ते जेला जगीरदार सी ओ अमीर सी उस देयां अपनियां ही ट्यूवेल बंबियां सन जिस नाल ओदी फसल बहुत ज़ादा हो गई ते जिस दे नाल चोटे की सान जडे है ओ काल वर्गी स्तित्ती बन गई एक रात गुरुबचन सिंग ने बिट्टू नाल लिया अते जगीरदार दे खेतावाल तूरपया ओ एक परी कनकदी चोरी वड के लियोनी चोंदा सी क्योंकि कार खान नो इक दाना भी नहीं सी बिट्टू नो खेत तो थोड़ी धूर खड़ा करके उसने केहा तू चारे पासे त्यान रखी कोई एदर आये जाँ वेखे ता तू चुपगार के मैंनो दास्त दई तूर बचन सिंग नो जदों कारदे विच एक वी दाना नजर नहीं आया ताहू मजबूर होके जगीरदार दे खेतादे विच तूर पया ते अपने बच्चे नो कहनदा है कि तू बाहर खड़ा होके त्यान रखी कि कोई आना जाए क्योंकि ओहो उत्तों एक कनक दी चोड़ी वड़ के लिवनी चौंदा सी गुर्बचन सिंग जियों ही जगीरदार दे खेत विच जाके कनक कटन लगगा उसे वक्त बिट्टू आ गया पिता जी रुक जाओ क्यों कोई वेख रहे है गुर्बचन सिंग ने पुछिया हाँ वेख रहे है बिट्टू ने जवाब दित्ता कुर्बचन सिंग उसे वक्त खेत विच्चो बाहर निकलाया ते पुछिया कोण वेख रहा सी तुसी हीता मिन्नू छोटे हुंदिया एक कहानी सुनाई सी कि प्रमातमा हर थांते मजूद है अते ओहो हर इक दे चंगे माडे काम वेख दा रहेंदा है बिट्टो ने पोले पा पिता जीनू उसे ओन्ना दी सुनाई होई गाल ही कै दित्ती गुर्बचन सिंग अपने पुत्तर दी गाल सुन के बड़ा शिरमिंदा होया शिरमिंदा होना की शरमशार हो गया अती चुप चाप बिट्टू दा हत्फ़ाड के कारवाल तूर्पया सो इस दे विच्च दस्या गया है कि जरा प्रमात्मा है ओ साननों हर वेले देख रहा है कई वरी इंसान सोचदा है कि साननों कोई नहीं देख रहा ओ चोरी करदा है मार पिटाई करदा है पर उसनो ए नहीं पता कि प्रमात्मा उसनो देख रहा है इस कारके सान्नों हमेश्या चंगे काम करने चाहिए हन सान्नों ओ काम करने चाहिए हन जो प्रमात्मानों चंगे लगन ते प्रमात्मा भी साथा साथ दवे हो नसी पढ़ांगे शब्द अर्थ सिख्या दाईक, सिख्या देनवाली गल पल्ले बन लेना, गल नूदि माक विच बेठा लेना जगीदार जो बहुत सारी जमीनदा मालक होवे काल पुखे मरंदी, स्तित्ती, पुखे मर्नवाली स्तित्ती बारश वर्खा, शर्मिनदा, शरमसार बंबिना, ट्यूब वैला, तान वाल